IAS 2017 के CSAT में क्वेश्चन है कि मान लीजिए कि नौ व्यक्तियों का औसत वजन 50 kg है, प्रथम पाँच व्यक्तियों का औसत वजन 45 kg है, जबकि अंतिम पाँच व्यक्तियों का औसत वजन 55 kg है, तो पांचवें व्यक्ति का वजन होगा। ए में दिया है 45 kg, दूसरा में मतलब बी में सैंतालीस दशमलव पाँच के जी, फिर पचास के जी, फिर बावन दशमलव पाँच के जी। तो दोस्तों इसके अंतर्गत नौ व्यक्ति हैं, नौ व्यक्तियों का औसत वजन दिया है पचास के जी, तो इसे लिख लेते हैं। जो नौ व्यक्ति हैं इनका औसत वजन एवरेज है ना कितना दिया है पचास के जी। उसके बाद इनका हम निकाल लेते हैं टोटल, टोटल वजन कितना होगा नौ व्यक्तियों का है ना, टोटल वजन कितना हो जाएगा पचास गुणा नौ बराबर चार सौ पचास के जी, ये टोटल वजन हो जाएगा इनका, राइट। तो दोस्तों इसके बाद हम प्रथम पाँच व्यक्तियों का जो औसत वजन दिया है पैंतालीस के जी, उसका टोटल वजन निकाल लेंगे। प्रथम है ना, ये प्रथम है, प्रथम पाँच व्यक्तियों का एवरेज कितना दिया है, average weight कितना दिया है पचास, सॉरी पैंतालीस के जी दिया है, है ना। तो इनका टोटल निकाल लेते हैं, टोटल टोटल वजन कितना हो जाएगा पैंतालीस गुना पाँच बराबर कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस, है ना। ये प्रथम पांच व्यक्तियों का हो गया। और अंतिम पांच व्यक्तियों का एवरेज कितना दिया है पचपन, अंतिम अंतिम पांच व्यक्तियों का एवरेज वजन है ना, average weight कितना दिया है पचपन। तो इनका जो है वो टोटल वेट कितना होगा, टोटल वेट पचपन गुणा पाँच बराबर दो सौ पचहत्तर, राइट। अब दोस्तों ये ये जो प्रथम पाँच हैं और अंतिम पाँच हैं इनका हम इनको हम जोड़ेंगे, तब जितने भी मतलब जितने भी लोग हैं, जितने भी व्यक्ति हैं उनके साथ घटा देंगे तो हमारा जो पांचवा व्यक्ति है, जो मध्य का व्यक्ति है, उसका उसका वजन निकल जाएगा। ये जो दिए हैं दोनों, इसको जोड़ लेते हैं, कितना आ जाएगा पाँच पाँच का शून्य और सात आठ नौ और एक दस का शून्य, दो दो चार एक पाँच, पाँच सौ। और उसके बाद टोटल कितना दिया है चार सौ पचास, घटा देते हैं पचास। ये दोस्तों पांचवें व्यक्ति का वजन होगा। तो इस आधार पे ऑप्शन में देखें तो सी नंबर सही हो जाएगा पचास के जी।